Good morning students, आज हम EBS का 6 chapter रीट करेंगे जिसका नाम है leaves, leaves means पत्या, आप सभी को EBS में page number 37 open करना है और साथ साथ में रीट करना है So children, अब हम start करते हैं, plants are very useful to us, बोधे हमारे लिए बहुत उप्योगी है Plants means पोधे, useful means उप्योगी, us means हमारे, they make our environment green and help in purifying the air जो हमारे परियवरन को हरा भरा बनाते हैं और हवा को शुद्ध करने में मदद करते हैं Leaves are an important parts of every plants, पत्या हर पोधे का एक महतुपुन हिस्सा है, important means महतुपुन They have different shapes and size, उनके अलग shape और अलग-अलग sizes होते है Different means भिन-भिन या फिर अलग-अलग They have the same basic structure, पत्यों का मूल संदचना एक ही जैसी होती है लग-बग पत्या एक ही जैसी दिखाई देती है उनके जो size होता है वो अलग हो जाता है और shape जो होता है वो अलग हो जाता है Petiol means dental, leaf blade means पत्य की धार, margin, stomata, secondary vein, primary vein ये primary vein दिखाई देरी आपको और ये secondary vein है ये क्या है? leaves के parts हैं तो आपको क्या करना है? ये अपनी notebook में draw करना है with name के साथ और जो इसके name है वो आपको learn करना है Leaves have a blade, the main vein, the side veins, the stomata and the main stalk Leaves में ये जो main vein अभी हमने बाते करी हैं क्या क्या होती है? Blade, leaf blade, secondary vein, primary vein ये साथी चीज़े क्या है? Leaves का हिस्सा है Diversity in leaves पत्यों में विविधता Leaves are mostly green in color because of the presence of a green pigment called chlorophyll Chlorophyll नामक हरे वर्नक की उपस्थिती के कारण जादा तर पत्यों जो है वो हरे रंग की ही होती है But some leaves also have other colors लेकिन कुछ पत्या अन्नी रंग की भी होती है जैसे आपने देखा है कुछ पत्या कैसी ये इन रंग की होती है कुछ पत्या yellow color की, orangish color की होती है ये जरूरी नहीं है कि जादतर पत्या हरे ही रंग की हो कुछ पत्या अलग रंग की भी होती है For example, amaranthus has red color, maple comes in orange color and croton has yellow color, yellow orange color Amaranthus का color जो होता है वो लाल होता है, maple means जो छायादार रख्ष होते हैं उनकी जो पत्तियों का color होता है वो orange color का होता है, croton yellow orange color का होता है Leaves are of different size and shape, पत्तियों जो होती है वो अलग-अलग size और अलग-अलग shapes की होती है जैसे कुछ पत्तियां छोटी, कुछ बड़ी, कुछ पतली, कुछ मोटी या अलग-अलग shape और size की होती है Leaves have different texture, पत्तियों जो होती है वो अलग-अलग texture की होती है जैसे some are smooth and some are rough कुछ पत्या soft और कुछ पत्या rough होती है कुछ पत्या मुलायाम और कुछ पत्या क्या होती है खुर्दरी होती है इस पिक्चर के थुरू आपको दिखाया गया है different leaves have different orders जो पत्या होती है वो क्या होती है औलग औलग उसमें खुश्बू होती हैं जैसे नीम, मेंट, हेना, करी, लीव, etc. नीम में अलग आपको खुश्बू आईगी मेंट में पुदीने में अलग और मेहनदी के जो पत्ते होते हैं उसमें अलग खुश्बू और करी लीवग से अलग खुशबुआएगी Do you know क्या आप जानते हो Some water plants like the lotus Have oily leaves जो पोधे पानी में उपते हैं उनके पत्या क्या होती हैं Oily होती है Leaves food makers of plant पोधों के खाद निर्माता Green plants prepare their own food हरे पोधे अपना भोजन स्वयम बनाते हैं They have a special pigment in their Leaves called chlorophyll उनके पत्यों में एक विशेश वर्नक होता है जिसे chlorophyll कहा जाता है Leaves take carbon dioxide from the air Water from the ground With the help of fruits and sunlight From the sun to prepare their food पत्यां अपने भोजन को तयार करने के लिए सूरत से और जडो से सूरी के प्रकास की मदद से जमीन से, हवा से, पानी से carbon dioxide लेती है The process of making food in green plants is called photosynthesis हरे पोध में भोजन बनाने की प्रक्रिया को प्रकास अंसलेशन कहा जाता है